Hello everyone, welcome to A A online solution. मैं हूं अशफाक। कैसे आप लोग? तो आज ना आपके लिए बहुत ही अच्छा सवाल लाया हूं। और आपको पता है जब ये सेट आप देखोगे ना 2018 का सेट इतना आसान वाला सेट है। और आपको जो मैं पढ़ा रहा हूँ ना डेली रिवीजन का डिवीजन साढ़े नौ बजे रात में कर रहा हूँ, रोज़ वीडियो जा, जा रही है। तो जो स्टूडेंट, मुझे पता है कौन कौन स्टूडेंट कंटिन्यू पढ़ रहे हो, तो मैं पक्का बोलता हूँ चालीस में चालीस नंबर लाएगा, एक अठन्नी में नहीं छोड़ेगा उसको, एक अठन्नी में छोड़ेगा, एकदम झिकटी झिकटी उठा लेगा, एक एक ईठा, है ना। तो चालीस में चालीस लाएगा। अब देखना ये कि कौन कौन है मेरे स्टूडेंट जो चालीस में चालीस लाएंगे, ठीक है। अच्छा डरना मत कि सर पैंतीस नंबर आया तो कमेंट कैसे करें, सर क्या बोलेंगे, कोई बात नहीं, गलती होती है, लेकिन कोशिश करना, ठीक है। क्वेश्चन बड़ा आसान सा है, ओके। और सभी क्वेश्चन का यहाँ पे अटेम्प्ट करना और पूरी वीडियो को देखना। अच्छा जो बाद में देख रहे हैं ना वो सोचते हैं सर ये बिहार का है, झारखंड का है, यूपी का है। बच्चा मैं लिख दिया हूँ for all board examination, UP Bihar Jharkhand सभी के लिए social science मैथ साइंस सब बराबर होता है। तो चलिए रेडी हो जाइए, ठीक है। सबसे पहला सवाल, बोल्शेविक क्रांति कब हुई थी? देखो कितना हल्का सवाल है ना। बोल्शेविक क्रांति कब हुई थी? फरवरी में, नवंबर में, अप्रैल में या उन्नीस सौ पाँच जुलाई में? तो आंसर हमारा होगा नवंबर उन्नीस सौ सत्रह में। कितना हल्का सवाल है ना। अगर मैं लगता है कि मैं फास्ट कर रहा हूँ तो वीडियो रोकना, आंसर देना, फिर आगे बढ़ना, ठीक है। अगला सवाल, हिंद चीन पहुंचने वाला प्रथम व्यापारी कौन था? यार एकदम बच्चा बच्चा वाला सवाल आ गया, कसम से बोल रहा हूँ। अंग्रेज, फ्रांसीसी या पुर्तगाली या डच? हिंद चीन पहुंचने वाला प्रथम व्यापारी कौन था? तो इसका आंसर बोलेंगे पुर्तगाली। कौन था जी? पुर्तगाली था, जो हिंद चीन पहुंचने वाला प्रथम व्यापारी था। ओके, क्लियर है। अगला सवाल देखो, बहुत मजेदार आएगा सवाल में। असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ? असहयोग आंदोलन आपको पता है कब चला था? अब तो आप बोले सर उन्नीस सौ बीस में चला था, लेकिन कांग्रेस के कौन सा प्रस्ताव, असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव जो है कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ? तो ये हुआ था कलकत्ता अधिवेशन में। कौन सा अधिवेशन में? कलकत्ता अधिवेशन में असहयोग आंदोलन जो है पारित हुआ था। ओके, अगला सवाल देखते हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, जिसको बोलते हैं आर एस एस, कितना बार पढ़ाया हूँ यार, कितना बार ये सवाल पढ़ा दिया हूँ। ये सब सवाल तो एकदम कतई नहीं गलती होना चाहिए, एकदम आंख बंद करके आंसर दीजिएगा। अब ऑप्शन नहीं रहे तो भी बताइएगा जी सर राष्ट्रीय स्वयं संघ की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पच्चीस में थी, के बी हेडगेवार ने किया था। आंसर क्या होगा हमारा? बी होगा। उन्नीस सौ पच्चीस में आर एस एस की स्थापना हुई थी, के बी हेडगेवार ने किया था। अगला सवाल देखिए जी, इंग्लैंड में सभी स्त्री एवं पुरुष को वयस्क मताधिकार कब प्राप्त हुआ? तो जैसे ही डेट वाला प्रश्न आता है तो आपका दिमाग उड़ने लगता है, ये सर कौन सा सवाल दे दिए सर, डेट वाला प्रश्न मत दीजिए। <laughs> तो बच्चा डेट वाला प्रश्न तो आपको आएगा हिस्ट्री में, है ना, हिस्ट्री का सवाल है तो आएगा ही आएगा, है ना। आ, मताधिकार वयस्क प्राप्त कब हुआ, ये हिस्ट्री का नहीं, ये सिविक्स का सवाल है, ठीक है।
तो पाँच का आंसर होगा हमारा होगा उन्नीस सौ अठारह में। क्या होगा? उन्नीस सौ अठारह में। याद कर लीजिएगा, जो सवाल याद नहीं उसको जरूर याद कर लीजिए। ये सवाल दोबारा गलती नहीं होनी चाहिए, तभी मैं जानूंगा कि आप सही से पढ़ रहे हो, मन से पढ़ रहे हो। अपने माँ बाप का नाम रोशन करना, अपने गांव का नाम रोशन करना है तो जरूर ध्यान से पढ़ो। कौन सा सामाजिक वर्ग बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर कर सामने आया था? कौन सा सामाजिक वर्ग बुद्धिजीवी वर्ग जो वर्ग जो वर्ग के रूप में बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर कर सामने आया था? उद्योगपति, पूंजीपति। उद्योगपति तो अपने मगन रहता है, है ना। पूंजीपति तो ढेर सारा पूंजी पड़ा हुआ है। श्रमिक वर्ग तो बेचारा एकदम श्रमिक लेबर करता था। मध्यम वर्ग जो आंसर हमारा क्या होगा? मध्यम वर्ग। क्या होगा आंसर हमारा? डी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके, तो बढ़े अगला सवाल में। ये देखो जी, प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? प्राचीन काल में, है ना, किस आ, मार्ग से, स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? तो इसका आंसर क्या होगा हमारा? हो जाएगा रेशम मार्ग। कौन सा मार्ग है? रेशम मार्ग। मैं यहाँ पे एक बात बता दूं, तो रेशम मार्ग जो ना पहले जो होता था एशिया और यूरोप के बीच होता था। अभी वर्तमान में मतलब इक्कीसवीं सदी, इक्कीसवीं सदी का जो रेशम मार्ग है वो भारत और बांग्लादेश, भारत और बांग्लादेश का जो है ना स्थल मार्ग है उसको बोला। इक्कीसवीं सदी का रेशम मार्ग जो है भारत बांग्लादेश के साथ है, लेकिन प्राचीन में एशिया और यूरोप के बीच हुआ करता था ये। अगला सवाल, आर्थिक संकट के कारण, ओ my God क्या कहा, आर्थिक संकट के कारण यूरोप में कौन सी नई आर्थिक नीति प्रणाली, नई नई शासन प्रणाली का उदय हुआ था? ठीक है, आर्थिक संकट के कारण कौन सी यूरोप में कौन सी नई शासन प्रणाली का उदय हुआ था? साम्यवादी शासन, लोकतांत्रिक शासन, फांसीवादी शासन, पूंजीवादी शासन। तो आठ करें यहाँ पर आंसर होगा, हमारा आंसर होगा आठ का क्या होगा? ऑप्शन हमारा सी होगा, फांसीवादी शासन। क्या होगा आंसर हमारा? सी होगा। ओके, तो आंसर क्या हमारा होगा? हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। अगला सवाल देखो, किस पत्र ने रातों रात वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अपनी भाषा बदल दी? वाह, क्या गजब का सवाल है, यानी कि कौन सा पत्र है जो रातों रात जो है वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अपनी भाषा बदल दी? वाह, हरिजन, भारत मित्र, अमृत बाजार पत्रिका, हिंदुस्तान रिव्यू। बहुत अच्छा सवाल, अब बहुत बार पढ़ चुके अमृत बाजार पत्रिका। उन्नीस नौ का आंसर क्या होगा? ऑप्शन हमारा सी होगा। अगला सवाल, किसने कहा था मुद्रण ईश्वर की दी हुई महानतम देन है, सबसे बड़ा तोहफा है? क्या बोलते हैं ये सवाल मैं कराया गया कराया हूँ? साढ़े नौ बजे रात में हम डेली आया करो रात में लाइव क्लास में, ठीक है, ताकि वहाँ पे रिवीजन होता है। और बाकी तो इस टाइम तो इस सवाल जाते रहेगा। आंसर हमारा क्या होगा? मार्टिन लूथर ने बोला था ऐसा, ठीक है। किसने बोला था कि ईश्वर इस मुद्रण ईश्वर की दी हुई महानतम देन है, सबसे बड़ा तोहफा है? किसने बोला था? Martin Luther. ऑप्शन हमारा बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और अगला सवाल है, सोपानी कृषि किस राज्य में प्रचलित है? कौन नहीं जानता है? कौन नहीं जानता है? जानेगा वही नहीं जो, क्या बोलूं उसको मैं, नादान, ना ना ना, जो नहीं पढ़ रहा है ना, उत्तराखंड में। कहाँ होता है? उत्तराखंड में होता है, ठीक है। अगला सवाल देखो, प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा निहित है? मतलब कि प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत जल पाया जाता है? तो आंसर क्या होगा हमारा? वेरी गुड, आंसर करो सभी लोग जी। देखो बहुत हल्का हल्का सवाल, मुझे तो बड़ा मजा आ रहा है ना। और आंसर हमारा सी होगा, पैंसठ परसेंट। अगला सवाल है कि वन वन संरक्षण एवं प्रबंधन की दृष्टि से वनों को कितने वर्गों में वर्गीकृत किया गया है? वन संरक्षण एवं प्रबंधन की दृष्टि से वनों को कितने वर्गों में वर्गीकृत किया गया है? तो तेरह का आंसर क्या होगा? तीन वर्गों में। क्या होगा इसका आंसर? तीन वर्गों इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? देखो पाँच से छह मिनट हुआ, पंद्रह सवाल क्लियर करने वाला, चालीस सवाल है, फटाफट बीस मिनट के अंदर कंप्लीट हो जाएगा, बिकॉज आपका टाइम बहुत ही कीमती है जी। ये सवाल देखो जी कि एक N C O N G O की वानिकी रिपोर्ट के अनुसार 1948 में विश्व में कितने हेक्टेयर भूमि पर वन विस्तार था? तो ऑप्शन है छः छः सौ करोड़ हेक्टेयर, चार सौ करोड़ हेक्टेयर, आठ सौ करोड़ हेक्टेयर, पाँच सौ करोड़ हेक्टेयर। तो चौदह नंबर सवाल का सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी होगा। क्या होगा? ऑप्शन हमारा बी होगा, चार सौ करोड़ हेक्टेयर। आंसर क्या होगा? ऑप्शन हमारा बी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा जी। क्लियर है? आंसर हमारा बी। अगला सवाल देखो, एक टन इस्पात बनाने में कितने मैग्नीज का उपयोग करना होता है, है ना? एक टन इस्पात बनाना है तो कितने मैग्नीज का उपयोग करेंगे? तो कितना बार ये सवाल आया, मुझे तो पूछो ही मत कितना बार सवाल आया, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है। दस किलोग्राम। कितना? दस किलोग्राम। क्लियर है? अगला सवाल, कोयले का सर्वोत्तम प्रकार है, कोयले का सर्वोत्तम प्रकार कौन सा है? एंथ्रासाइट, पीट, लिग्नाइट, बिटुमिनस, ये चारों के चारों कोयला का प्रकार है। तो सर्वोत्तम जो प्रकार है वो है एंथ्रासाइट। कौन है? एंथ्रासाइट। इसमें लगभग 95% जो कार्बन की मात्रा पाई जाती है, ठीक है, एंथ्रासाइट में। क्लियर है? समझ में आ रहा? अच्छा, ये आपको सवाल देके क्या लग रहा है, साइंस पढ़ रहे हैं? नहीं नहीं, साइंस नहीं, सोशल पढ़ रहे हैं। इनमें कौन सा उपभोक्ता उद्योग है? कौन सा उपभोक्ता उद्योग मतलब उपभोक्ता उद्योग जाके खरीद सकता है? पेट्रोल रसायन, लौह इस्पात, चितरंजन लोकोमोटिव, चीनी उद्योग। तो उपभोक्ता मतलब जिसमें कस्टमर जाता है, तो इसमें होगा चीनी उद्योग। क्या होगा? चीनी उद्योग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ये। क्लियर है? तो चीनी उद्योग इसका होगा उपभोक्ता उद्योग है। आंसर हमारा क्या होगा? सी होगा। अगला सवाल देखिए जी, भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण का गठन किस वर्ष किया गया? भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग का प्राधिकरण किस वर्ष किया गया? उन्नीस सौ छियासी में, अट्ठासी में, नवासी में, पचासी में। तो 18 नंबर सवाल का आंसर हमारा होगा ऑप्शन बी हो जाएगा, उन्नीस सौ छियासी इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, उन्नीस सौ छियासी में भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण का गठन किया गया उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। ओके, उम्मीद करता हूं कि अब तक आप लोग एकदम छक्का छुड़ा धर दिए होंगे। एक दो सवाल हुआ होगा मिस्टेक कह नहीं सकते, लेकिन छक्का तो जरूर छुड़ाए छुड़ाए होंगे। पायराइट किस प्रकार खनिज है? कितना बार करा हम पायराइट, पायराइट, पायराइट।
ओके है ना। तो पायरेट किस प्रकार खनिज है? तो बोलेंगे सर ये तो कितना हल्का सवाल पूछ रहे हैं आप, पायराइट खनिज है। और ये सवाल मैं नहीं पूछ रहा हूँ, 2018 में पूछा हुआ सवाल है जी, ठीक है। और ये ऐसा ही सवाल आपको आएगा। और मैं आपको बताऊं, एक राज की बात बताऊं, इससे हल्का सवाल आएगा, ठीक है, बस इतना जान लो, इससे हल्का सवाल इस बार आने वाला है, उम्मीद है जहां तक मुझे कि इससे हल्का, बिकॉज कोरोना वगैरह का मार चल रहा है अभी। 2001 की जनगणना के अनुसार, 2001 है या 2011 है, एक मिनट, हाँ ठीक है, 2001 की जनगणना के अनुसार बिहार की नगरीय आबादी कितना है? 2001 के बारे में बात की जा रही है, ठीक है। 2001 की जनगणना के अनुसार बिहार की नगरीय आबादी कितनी है? तो 20 का आंसर हमारा हो जाएगा 10.5 प्रतिशत। आंसर क्या होगा हमारा? सी, इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इक्कीसवां सवाल देखो जी कि निम्नलिखित व्यक्तियों में से कौन लोकतंत्र के रंग भेद के विरुद्ध नहीं थे, है ना, रंग विरोध, रंग भेद के विरुद्ध नहीं थे। मार्टिन लूथर तो है ये थे, ये तो जानवे करते हैं। महात्मा गांधी तो और तो गए थे अफ्रीका ना, और ये ओलंपिक धावक टोमी स्मिथ और जॉन कॉर्लिक्स ये तो है ही थे। जेडी गुड़ी ये नहीं थे ना, जेडी गुड़ी नहीं थे। आंसर हमारा क्या होगा? डी होगा। अगला सवाल पढ़ते हैं, सांप्रदायिक राजनीतिक, सांप्रदायिक राजनीतिक किस धारणा पर आधारित है? एक धर्म दूसरे धर्म से श्रेष्ठ, विभिन्न धर्मों के लोग समान नागरिक के रूप में खुशी खुशी साथ रहते हैं, एक धर्म के अनुयायी एक समुदाय बनाते हैं, एक सम, धार्मिक समूह का प्रभुत्व एनी एनी क्या लिखा हो, सभी धर्मों पर कायम करने में शासन की शक्ति का प्रयोग नहीं किया जा सकता। तो देखो सांप्रदायिक राजनीतिक जो होगा वो एक धर्म दूसरे धर्म से जब विशिष्ट समझा जाएगा, यानी कि एक धर्म दूसरे धर्म से जब श्रेष्ठ समझा जाएगा, किसी एक धर्म को ज़्यादा महत्व दिया जाएगा, तो वहाँ पे जो राजनीतिक होगा वो सांप्रदायिक राजनीतिक कहलाएगा जी, है ना। ओके, आंसर हमारा ए हो गया। बाईस नंबर सवाल का आंसर हमारा ए हो गया। अगला देखो सवाल, संघ सरकार का उदाहरण कौन है? संघ मतलब क्या होता है? जहाँ पे बहुत सारी सरकार, जहाँ पार्टियां बन जाए उसको बोलते हैं संघ सरकार। जहाँ पे पार्टी बहुत सारा बने उसको बोलते हैं संघ सरकार। चीन में एक ही पार्टी है। ब्रिटेन में तो जानते हैं राजकुमारी रहती है, टोपी पहन के ऊपर बड़ा सा क्रोन रहता है उसके मैंड सर के ऊपर। चीन में तो एक ही पार्टी है। तो अमेरिका में है ना, अमेरिका में संघ सरकार है, यानी कि दो या दो से ज़्यादा अधिक पार्टी हो जाए तो उसको संघ सरकार बोलते हैं, ठीक है। तो भारत में भी संघ सरकार है, भारत में भी है, पाकिस्तान में भी है, आपका बांग्लादेश में भी है संघ सरकार, है ना। तो बहुत सारे देश हो जाएगा। अगला सवाल देखो, भारतीय स्वतंत्र में सत्ता के विरुद्ध जन आक्रोश किस दशक में आरंभ हुआ था? भारतीय लोकतंत्र, सॉरी, भारतीय लोकतंत्र में सत्ता के विरुद्ध, सत्ता पाने के विरुद्ध जन आक्रोश हुआ था दस किस दशक में? तो इसका आंसर होगा 1970 के दशक में। किसमें? उन्नीस सौ सत्तर, सत्तर के दशक में होगा। 24 का आंसर क्या होगा हमारा? बी राइट आंसर हो जाएगा। आंसर हमारा बी होगा। अगला सवाल देखो, चिपको आंदोलन, कौन नहीं जानता चिपको आंदोलन? नौवा आठवां क्लास में पढ़ता रहे हूँ चिपको आंदोलन, चिपको आंदोलन नौवां क्लास में पढ़े होंगे और दसवां तो आ ही रहा, और उम्मीद है कि सवाल आए। चिपको आंदोलन से जानते हैं सुंदरलाल बहुगुणा, बहुत इंपॉर्टेंट, मतलब बहुत आ, क्या बोलते हैं इसको, नेतृत्व करने वाले इसमें थे, और वो थे पेड़ बचाने से रिलेटेड, है ना। किससे संबंधित है? पेड़ बचाने के लिए, वन सुरक्षा, कहीं कहीं वन भी देता है, ठीक है, तो पेड़ वन वही होता है। अगला सवाल, ताड़ी विरोधी, अरे बाप रे, ताड़ी जानते हैं ना, ताड़ी जो बड़ा बड़ा वो होता है, ताड़ होता है, ताड़, ऐसे एक लभनी होता है, <laughs> इसमें लगाता है ताड़ी विरोधी बोलता है। तो ताड़ी विरोधी आंदोलन चला था, इसको पीने के बाद तो जानते क्या होता है, है ना। ये चला था कहाँ? छब्बीस का आंसर ये होगा बिहार में, है ना, बिहार में चला था। सॉरी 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 सॉरी, ये मैं आंसर गलत बता दिया हूँ। ताड़ी विरोधी आंदोलन चला था वो आंध्र प्रदेश में, ठीक है। आंसर हमारा सी होगा, वेरी गुड। जिसका आंसर सी आ रहा, काफ़ी काबिल तारीफ है आप लोग और प्रशंसनीय है आप लोग, प्रशंसा के लायक है। आंसर हमारा सी हो गया, ठीक है। तो कभी कभी हम भी लड़खड़ा जाते हैं, आ, तो आंसर हमारा क्या होगा? सी होगा। मतलब शुरू कहाँ हुआ था ये बोलना, आंध्र प्रदेश में शुरू हुआ था। ओके, अगला सवाल, राजनीतिक दलों की नींव सबसे पहले किस देश में पड़ी थी? यानी कि राजनीतिक दल बनाया जाए, है ना, राजनीतिक दलों की नींव सबसे पहले किस देश में पड़ी थी? ग्रेट ब्रिटेन, भारत, फ्रांस, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका। हाँ जी, तो राजनीतिक दलों की नींव नींव सबसे पहले किस देश में पड़ी? और वो पड़ी थी ब्रिटेन में, ग्रेट ब्रिटेन, है ना। आंसर हमारा क्या होगा? ऑप्शन ए जो होगा बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या होगा? ग्रेट ब्रिटेन हो जाएगा। अगला सवाल देखो, गठबंधन की सरकार बनाने की महत्तम संभावना किस प्रकार की दलीय व्यवस्था में रहती है? तो गठबंधन जानते हैं, गठबंधन किसमें होता है? गठबंधन का मतलब होता है कि जिसमें बहुत सारा दल मिल के गठबंधन हो जाए, है ना। मतलब दो या दो से ज़्यादा दल अगर मिल जाएगा ना तो उसको बोलते हैं गठबंधन। तो क्या बोलते हैं? द्विदलीय नहीं बोलेंगे, बहुदलीय। क्या बोलेंगे? बहुदलीय, है ना। इसका आंसर हमारा फिलहाल बहुदलीय हो जाए, दो दल से ज़्यादा। गठबंधन मतलब गठबंधन, कैसे गिट्ठा को बांधते हैं रस्सी में, ढेर सारा गिट्ठा नहीं बनाता है, वही बोले गठबंधन। बहुत सारा सरकार जो है मिल गया आके, पार्टी मिल गया, उसको बोलते हैं गठबंधन सरकार। क्लियर है? अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय दल नहीं है, है ना। नेशनल पार्टी समझते हैं, राष्ट्रीय दल, कौन सा जो है राष्ट्रीय दल नहीं है? राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय, सॉरी जी, राष्ट्रीय यहाँ पे होना चाहिए था। क्लियर है? तो आप देखो यहाँ पे होगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, तो जानते हैं इसको कौन नहीं जानता है, बीजेपी, है ना। बहुजन समाज पार्टी बीएसपी, एसपी, लोक जनशक्ति पार्टी और भारतीय जनता पार्टी। अच्छा बीजेपी यहाँ पे है जी, और ये तो है सॉरी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, तो ये तो बी आर के हो, क्या हो गया, भारतीय बी एन के हो जाएगा, है ना। फिलहाल ये है पंजा वाला, पंजा वाला, और ये कमल छाप, ये है हाथी छाप मायावती वाला। तो जन लोक जनशक्ति पार्टी ये ना, ये नेशनल पार्टी नहीं है। आंसर हमारा क्या होगा, सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्या होगा आंसर हमारा, सी आंसर राइट होगा। ओके, अगला सवाल देखो, इनमें से किस देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है? तो आपको पता है मिश्रित अर्थव्यवस्था किस देश में है? अमेरिका, चीन, आ, भारत, इनमें से कोई नहीं। तो किस इस देश में, इनमें से किस देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है? किसमें है? तो भारत में। भारत में जो अर्थव्यवस्था है वो मिश्रित अर्थव्यवस्था है। ओके, तो आंसर क्या होगा, भारत यहाँ पर राष्ट्र हो जाएगा मिश्रित अर्थव्यवस्था जैसे, है ना। अगला सवाल, इनमें से किसे पिछड़ा राज्य कहा जाता है? ओहो हाँ, बल्कि बड़ा बहुत अच्छा सवाल है, पिछड़ा राज्य। तो ऑप्शन देखेंगे और बिहार वाला बचा तो और मारेंगे घटा घटा यहाँ पे। आंसर क्या होगा, बिहार राज्य को पिछड़ा राज्य कहा जाता है जी। क्लियर है? तो आंसर क्या हमारा होगा, सी, है ना, बिहार राज्य को पिछड़ा राज्य कहा जाता है। ओके, अगला देखो, शेयर बाजार की नियामक संस्था कौन, यानी कि कौन सी इसमें संस्था है जो शेयर बाजार की नियामक संस्था है, ठीक है, शेयर बाजार की SIDBI, SEBI, RBI, stock exchange. Okay, तो इसका आंसर होगा सेबी। क्या होगा, सेबी। चलो मैं आपका एक टास्क दे रहा हूं, सेबी का फुल फॉर्म नीचे कमेंट करना, सेबी का S E B I. Okay, SEBI का फुल फॉर्म नीचे कमेंट करेंगे आप लोग। अगला सवाल, इनमें से संस्थागत वित्त का साधन है, संस्थागत कौन है जो वित्त प्रदान करता है? व्यापारी, रिश्तेदार, व्यावसायिक बैंक, महाजन। तो बहुत मुश्किल से व्यापारी के पास पैसा निकलता है, आप जाइए ना कर्जा मांग ले तो जल्दी कर्जा नहीं मिलेगा, रिश्तेदार हाँ, लेकिन व्यावसायिक बैंक जो होता है उससे आपको वित्त मिल सकता है ना। तैंतीस का आंसर क्या होगा हमारा आंसर, सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला, भारत का वित्तीय राजधानी, बाप रे बाप रे, बड़ा हल्का सवाल आ गया जी। भारत की वित्तीय राजधानी किसको कहते हैं? और वो कहते हैं मुंबई के। कौन नहीं जानता, बच्चा बच्चा गली गली के बच्चा बच्चा जानता। मतलब कि ये हुआ ना एकदम लो ग्रेड वाले बच्चा अगर इस सवाल को नहीं जानेगा तो समझ लो वो कुछ नहीं, एकदम लोल है, कुछ पढ़ ही नहीं रहा, ऐसा समझ लो, है ना। आंसर हमारा ए होगा इसका बिल्कुल राइट आंसर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, मुंबई हो जाएगा। अगला सवाल, कौन बीमारू राज्य नहीं है? अरे बाप रे, कौन बीमारू राज्य इसमें से नहीं, ये बताना है। तो बीमारू का स्पेलिंग आपको पता है, B I M A R U. इसी में पता है, इसमें चार राज्य जो छुपा हुआ है, बिहार, मध्य प्रदेश, है ना, ए ए आर मतलब अरुणाचल प्रदेश, और यू से उड़ीसा। तो क्या है, एम ए है ना। अच्छा, तो तीन राज्यों कंफर्म। देखो ये है बीमारू राज्य, ये है बीमारू राज्य, ये है बीमारू राज्य। सी है ना कर्नाटक बीमारू राज्य नहीं, इसलिए आंसर हमारा क्या होगा, ऑप्शन हमारा सी होगा इसका राइट आंसर।
ओके, तो आंसर हमारा क्या होगा? सी हो जाएगा आंसर आठ। अगला सवाल देखो, वैश्वीकरण के मुख्य कितने अंग हैं? वैश्वीकरण के मुख्य कितने अंग हैं? तो आंसर हमारा क्या होगा? इसका आंसर होगा पांच। वैश्वीकरण के मुख्य जो है पांच अंग है। वैश्वीकरण के मुख्य कितने अंग है? पांच अंग है। क्लियर है? आंसर हमारा सी राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो वैश्वीकरण के मुख्य कितने अंग है? पांच अंग है। अगला सवाल देखो, भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब की गई है? ओके, तो भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब की गई, कब हुई? तो इसका आंसर होगा सैंतीस का है ना, सैंतीस सवाल का आंसर होगा उन्नीस सौ छियासी में। कब होगा? उन्नीस सौ छियासी में भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा की गई थी उन्नीस सौ छियासी में। आंसर हमारा ए होगा राइट आंसर। ओके, तो अगला सवाल देखिए जी, अगला सवाल है कि स्वर्ण भूषणों की परिशुद्धता के लिए सुनिश्चित करने के लिए कि स्वर्ण जो आभूषण खरीदने जाते हैं, ज्वेलर्स खरीदने जाते हैं, तो शुद्ध है कि नहीं है, उसके लिए एक मान्यता प्राप्त चिन्ह है, और वो क्या है? S I S mark, sorry I S I mark, hall mark, Agmark, या इनमें से कोई नहीं। तो हॉल मार्क कौन सा है? हॉल मार्क। आप प्रचार वगैरह भी टीवी में देखते हैं कि हॉल मार्क देख करके ही स्वर्ण खरीदें, नहीं तो आप मतलब घाटा में पड़ सकते हैं। ठीक है, अगला सवाल देखो, नदियों में बाढ़ आने के प्रमुख कारण क्या है? नदियों में बाढ़ आने का प्रमुख कारण क्या है? क्लियर है? नदियों में बाढ़ आने का प्रमुख कारण बताइए। जल की अधिकता के लिए, वर्षा की अधिकता के लिए, नदी की तली में अवसाद का जमाव होना, इनमें से कोई नहीं। तो जब वर्षा जब ज़्यादा हो जाएगा ना तभी बाढ़ आने की ज़्यादा संभावना है ना। जब वर्षा ज़्यादा होगा तो भी बाढ़ आएगा, क्लियर सी बात है, है ना। जब वर्षा ज़्यादा हो जाएगा तो बाढ़ आएगा ही तो आएगा, है ना। और लास्ट सवाल देखो जी, भूकंप संभावित क्षेत्रों में भवनों की आकृति कैसी होनी चाहिए? जहाँ पे भूकंप आने की संभावना होती है वहाँ पे भवन जो घर होता है उस घर की आकृति कैसी होनी चाहिए? अंडाकार, त्रिभुजाकार, चौकोर या आयताकार। तो चालीस का बोलेंगे सर आयताकार घर बनाएंगे तो बेहतर रहेगा, आयताकार, ये ऐसे है ना, आयताकार है ना। तो आंसर हमारा क्या होगा? डी इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। भूकंप संभावित क्षेत्रों में भवनों की आकृति कैसी होनी चाहिए? आयताकार होनी चाहिए। तो बहुत ही खुशी की बात ये हो गई कि बीस से इक्कीस मिनट हो रहा है यार, और मैंने आपको चालीस सवाल कंप्लीट करा दिया, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं किया हूँ, है ना। तो चालीस में मेरे ख्याल से बहुत सारे स्टूडेंट हो गए, मेरे ख्याल से बहुत सारे स्टूडेंट हो गए, चालीस में चालीस बनाए होंगे, और नहीं तो पैंतीस के प्लस तो एकदम गर्दा गोल होगा स्टूडेंट, पैंतीस के प्लस तो गर्दा गोल होगा। सभी लोग कमेंट करना कि कितना सही बनाए, आप पैंतीस ही क्यों ना बनाए, चाहे अड़तीस ही क्यों ना आंसर आए, लेकिन कमेंट जरूर करना। और हाँ, एकदम दिल से करना, मतलब फॉल्स नहीं करना, झूठा कमेंट मत करना, एकदम रियल ईमानदारी वाला, ठीक है। ताकि मैं अपना वहाँ पर ये वाला जानते हैं ना, ये वाला आप लोग तो ये भाषा समझते हैं ना, ये वाला है ना, इसको मैं वहाँ पे दे पाऊँ। तो इसके चक्कर में पड़ना मत, बस खाली एहसास करना, ठीक है। इसके चक्कर में पड़ना मत, खाली इसका एहसास खाली करना, ठीक है।
ठीक बन गया ना? चलो हाँ जी एकदम ठीक बना, लाल लाल दिख भी रहा, वाह जी लाल लाल दिख भी रहा, ठीक है। तो अच्छी लगी वीडियो लाइक तो जरूर कीजिएगा, ठीक है। और मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसी के साथ, है ना। और नेक्स्ट सप्ताह जो है इसी दिन अगले सप्ताह यानी कि सैटरडे को ही आ, 2018 का सेकंड शिफ्ट का मैं लाऊंगा, ठीक है। Okay bye, that's all, thank you everyone, have a nice day.